तो आज की वीडियो एक ऐसे गिंबल के बारे में है जिसमें काफी फ्यूचिरिस्टिक फीचर्स हैं AI ट्राकिंग है काफी कस्टमाइजेबल बटन्स हैं बहुत साथी ऐसी चीजे हैं जो मैं आज की वीडियो में कवर करने वाल हूँ पहले मैंने सोचा था इस गिंबल की हम कुछ ऐसी वीडियो बनाया जो इन्फरमेटिव हो सके बट इसके अंदर फीचर्स फंक्चन इतने हैं कि मैंने सोचा एक डेडिकेटिड रिव्यू करते हैं तो यह है फ्यू स्कॉर्प टू एक ऐसा गिंबल जो फ्यू टेक ब्रांड आम शोर आप फेमिलियर होगे यह काफी नोन ब्रांड है जो काफी अलग लग गिंबल बनाते रहते हैं तो यह बला पर्टिकुलर मॉडल जो है इसको हम रिव्यू करने वाल हैं तो आगे चलते हैं मैं आपको एक एक करके इसके 15 ऐसे मेजर फीचर्स हैं जो मैं आपको बताता हूं तो अगर आप ध्यान से देखोगे यहां पर आपको एक ब्लू कलर का हलका से सर्कल देखेगा यह है एक एक बार गिंबल पगड़ लेना तो इसमें क्या है बेसिकली अगर मैं इसके दो तरीके हैं एक आप जेस्चर से कंट्रोल कर सकते हो तो अभी अगर मैं इस तरीके से यह करता हूं और एकदम से लाइट ग्रीन हो गई है अब इसका बेनिफिट के अगर मैं इस तरीके से इधर-उदर मूफ करूंगा तो कैमरा भी अगर आप देखो के साथ-साथ मेरे मूब हो रहा है और इसका फायदा ही है कि मालने आप एक सोलो क्रियेटर हो और आपको चा जा रहा हूं उपर आ रहा हूं तो ही काफी सı Estoy 1968 कर रहा है अगर तो आपको यह काफी सःए कपी प्लिल्ट कर रहा चांप इसका सका करते तो अभी AI tracking off है, इसका on कर लेते हैं, अभी on है, प्रवीन एक बार फ्रेम में आ जाना, तो प्रवीन एक बार left right जाना, let's see, तो ठीक है, प्रवीन को तो ट्रैक नहीं कर रहा, अगर मैं left right जाता हूं, तो यह मुझे ट्रैक कर रहा है, अगर मैं प्रवीन के पीछे से भी जात प्रवीन एक बार तुम इधर आना बीच में, तुम वह on करना जेस्चर करके, तो अब इसने AI प्रवीन पर ट्रैक किया, तो प्रवीन अगर मूव कर रहा है इस तरीके से, तो एक बार वापे से दर आओ, तो अगर मैं क्रॉस करूंगा, तो यह मुझे ट्रैक नहीं करेगा उसका रीजन ही है बिकाज एक बार प्रवीन ऐसे करके स्टॉप कर देना, तो इसका रीजन ही है कि जो जेस्चर को एनेबल करेगा ने, उसको डिटेक्ट कर लेता है बिसिकली फेस को और सिरफ उसके उपर ही ट्रैकिंग रखेगा, एक बार और कर लेते हैं प्रवीन कि यहां पर यह सही है जिसके ओपर मैं ताम कर रहा हैं उसी पर ट्रैकिंग करते हैं ऑप्स्टिकल में कैसे अंपर यहां पर अन खर ट्रैक कर रहा है इस वले पेड़ के थुरू भी अगर मैं जाता हूं तो यह ले रहा है काफी सही से तो यह मुझे देखना था मान लेते हैं इस तरीके से आप वाइड आंगल में भी शूट कर रहे हो आपको यह देखने कि आप किसी आपस्टिकल के आगे हैं पीछे से जा र अगर मैं इस पेड़ के पीछे से जाता हूं तो वह देखा था है अगर आप देखोगे का लोगो बना हुए अब यह वील बाइडिफॉल्ट एक डैंपिंग स्पीड पर होता है वह मैं आगे आपको बताऊंगा बट अब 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 आप देखोगे अगर मैं इस नॉब को इस तरीके से घुमा रहा हूं तो यह पैंट कर रहा है अब यहां पर एक बहुत साई स्विच दिया हुए इसको अगर मैं क्लिक करता हूं मुझे स्क्रीन में देख जगा अब यह रोल एक्सिस एक्टिवेट हो चुका है तो इस नॉ इसके इलावा अगर आप मेन्यू में जाओगे फॉर्दर आपको एक option मिलता है damping का damping से क्या होता है damping में बेसिकली आपको option मिलता है कि इसका जो speed है यह कितना आप इसको free रखना चाहते हो कितना hard करना चाहते हो अगर आप 1 कर दोगे तो बहुत loose हो जाएगा अगर आप 10 कर जोगे तो जादा hard हो जाएगा तो आप damping speed भी manually adjust कर सकते हो और एक और बहुत interesting function है इसका अगर मैं scenarios में जाता हूँ आप आप यहां पर क्या होगा मैं जैसे मान लेते हैं यहां पर मान लेते हम इसको start करते हैं अब इस knob को ही use करके जितना मैं बढ़ाते जाओंगा आप यह देखो इसकी जो speed है वो अभी एकदम मैंने let's suppose हम इसको unlimited कर देते हैं अब अभी speed मैंने इसकी maximum कर दिया जितना मैं इसको पीछे को लाओंगा तो यह clicks होते हैं आपको सुनाई देगा clips होते हैं अभी एकदम minimum है तो एकदम minimum speed मैं घूम रहा है इसको मैं जितना increase करते जाओंगा यह देखो इसकी जो rotation speed है वो उतनी बढ़ती जाएगी और यह maximum है तो यह सारे controls है जो आपको इस knob है उससे आप adjust कर सक अब अगर आप इस gimbal को ध्यान से देखोगे ना यह जो traditional gimbal होते हैं उससे थोड़ा अलग है यह यहां पर इसका handle grip दिया हुआ है तो यह dual handle grip gimbal है और इस तरीके से मैं इसको hold कर सकता हूँ राइट है right hand से आप यह main grip को पकड़ सकते हो left hand से आप इस grip को यूज कर सकते हो और even हो जाते हैं और like ankle पर हाथ पर उतना weight नहीं आता और design में एक और काफी cool चीज मुझे लगी इस तरीके से ना यह इसके जो दो legs है यह foldable है और इसको मैं इस तरीके से आप देखो यहां पर अगर बेंच पर भी रखता हूँ तो यह basically portable tripod हो एक तरीके से आपके gimbal में ही tripod भी ह जिसको आप इस तरीके से रख सकते हो और जो मैंने tracking वगर यह सब दिखाया अब as a single person भी single content creator video creator अब इस gimbal को as a tripod रखके भी shoot कर सकते हो अब बातरी camera को connect करने की तो आपको दो options मिलते हैं सबसे पहला है Bluetooth का तो compatible camera list आपको website मिल जाएगी हो सका तो मैं link description में दे दूँगा तो आप compatible camera यूज कर रहे हो अभी मैंने Canon R7 Bluetooth से connect किया हुआ है अब देखो इस तरीके से अभी record करते हुए ही अगर मैं इसका ये record button प्रेस कर दूँगा तो आप video record enable हो चुकिए आप देख सकते हो video recording on है वापिस अगर मैं record का button दबाता हो recording बंद हो जाएगी तो ये wireless connection है कोई wire नहीं है Bluetooth से आप connect करके record on and off या photo लेना वो सब आप control कर सकते हो अब अगर आपको अपने camera का aperture shutter speed ISO चेंज करना है तो आप wired connection लगा के cable लगा के इस तरीके से अपने display से ही जो यहाँ पर आपको LCD मिलता है यूज करके आप aperture shutter speed ISO manually adjust कर सकते हो real time आपके camera में वो चीज़ें चेंज होंगी तो आपको अलग से camera में setting चेंज नहीं करनी पड़ेंगी आप अपने gimbal के display को ही यूज करके अपने aperture shutter speed ISO चेंज करके अगर exposure चेंज होता है वो चीज़ें आप real time चेंज कर सकते हो अब इस gimbal में अगर मैं मोट की बात करो majorly आपको 5 मोट मिलते हैं यहाँ पर अगर मैं tap करूंगा इस तरीके से तो सबसे पहला है PTF जो की है pan tilt follow इसमें pan भी access काम करेगा tilt access भी काम करेगा फिर है pan follow अब इसमें सिरफ pan access क काम करेगा tilt और roll access काम नहीं करेगा उसके बाद अगला है lock lock में क्या है आपकी सारी access lock हो जाएंगी आपका gimbal एक ही जगहां पर रहेगा और आप इस तरीके से कहीं भी gimbal को move करके same अपना जो एंगल हो maintain कर सकते हो then है FPV, FPV में क्या होगा pan tilt access तो होगी roll access भी activate हो जाएगी तो उसमें आप इस तरीके से roll भी कर पाओगे pan भी कर पाओगे और tilt भी कर पाओगे last है FFW, अब ये basically एक तरीके से sports mode है जितना आप fast move करोगे उतना fast ही आपके साथ भी pan tilt करेगा roll access भी इसमें activated रहता है अब gimbal में एक चीज जो normally मैं भी देखता हूँ कि touchscreen होना चाहिए और 1.3 inch का आपको यह touchscreen बलते हैं आप सारे function change कर सकते हो mode change करने हैं इसको calibrate करने हैं इसकी strength adjust करनी हैं कौन से scenario में जाना है वो सारी चीज है A to Z पूरी settings अब इसके display से ही adjust कर सकते हो तो इवन आपको battery देख जाएगा जो important important icon है सब आप इससे access कर सकते हो उसके इलावा programmable buttons भी है यहाँ पे काफी सारे F1 है F2 है उसके बाद power का button है देनिया पर मैंने आपको switch पताया था जिससे आप यह wheel के knob के function change कर सकते हो और यह FPV button को अगर मैं press करता हूं तो इस तरीके से आप FPV mode को enable and disable भी कर सकते हो और F1 F2 के और भी काफी functions है सबसे पहले मैं बताता हूं अगर F1 को मैं double tap करता हूं तो इस तरीके से अब यह vertical यह portrait orientation में आ गया है तो मालने थे हैं अगर आपको vertical video shoot करनी है तो इस तरीके से center करके आप vertical video अपने camera से directly ही shoot कर सकते हो वापिस अगर मैं double tap करूंगा तो यह normal horizontal orientation में आ जाएगा और buttons की अगर मैं बात करूं सबसे cool edition जो मुझे लगा वो है A and B के जो buttons ह इससे क्या होता है अगर आप एक point पे gimbal को ले जाके A button को long press करते हो फिर दूसरे point पे ले जाके B को long press करते हो तो वो अपनी memory में save कर लेगा अब जब मैं वापिस A button प्रेस करूंगा जो A point था जो A position थी वहाँ पे gimbal आ जाएगा फिर अगर मैं B पे click करूंगा तो वो A to B point तो Fioscope 2 में आप up to 2.5 kg तक का combo यूज कर सकते हो camera और lens का अभी जो मैं यूज कर रहा हूँ I think within 1 kg होगा बट तो भी आप up to 2.5 kg का एक proper mirrorless camera एक अच्छे lens के साथ setup आप इस पे यूज कर सकते हो अगर 2.5 kg तक आप यूज कर रहे हो तो आपको कुछ stabilization में या motors में ऐसा pressure वाल आटाते हो फिर assemble करते हो तो यह memory point आपको ध्यान दिलाएगा कि last time आपने कहां पर balance करा था आपने gimbal को so that आपको फिर manually adjust ना करना पड़े और उसी step से आप जल्दी resume कर सकते हो अब अगर आप vertical video जादा shoot करते हो reals यहां client के लिए तो एक method तो है जो मैंने आपको दिखाया F1 button को अगर मैं double tap करते हो इस तरीके से यह मेरा जो camera है यह vertical position में आजेगा इसको मैं इस तरीके से वर्टिकल वीडियो के लिए यूज कर सकता हो दूसरा तरीका है अगर आप ज्यादा heavy setup थोड़ा यूज कर रहे हो 2 kg का तो मैं suggest करूँगा इसकी अलग से separate plate भी आदी है जिस आप डिरेक्टली कामरा लगा कि इसको नेटिवली वर्टिकल कामरा को वर्टिकल शूटिंग ले उसकर सकते हो तो अब तो यह हो गए सारे features functions आप एक काम करते हैं इसका real well testing करते हैं कुछ यहां पे अलग लग path हैं ऊपर नीचे कुछ difficult terrains है तो कुछ sample लेते हैं stabilization देखते ह आप आप लाप ले टो network लेड़like जाप लेगान पाद लेगा मुले पर आप चाbbवग अपर लेगारा कामरा चाल शुरस से हो वर्टिकल और एक और चीज मैं सजेस्ट करूंगा जो स्कॉप टू में आपको फीचर भी मिलता है जैसी आप अपना लेंस का कॉंबिनेशन या क्यामरा लेंस चेंज कर रहे हो तो अन करते ही आपको ऑटो ट्यून का ऑप्शन मिलता है जिस पर आगर आप क्लिक करते हो यह अटोमाटिक करने से पहले नेक्शोर कर सकते हो आपका जो तीनों जो मोटर से उस पर ज्यादा प्रेशन ना पड़े और अगर आप अभी देखोगे मैंने पावर बैंक कनेक्ट किया हुए केबल से उसका रीजन यह है कि आप स्कॉप टू को यूस करते टाइम पावर बैंक लगा के चा सब्सक्राइब करने के लिए इस तरीके से इंटरफेस है आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग पे पूरा दिखा देता हूं कैसा है क्या चल रहा है तो जैसी आप कैमरा से करते हो आपको यहां पे सारे आप्शन मिल जाएंगे सबसे पहले आपका डिवाइस का नाम लिखा सबसे पहले जॉइस्टिक है इस तरीके से देखो विदाउट लाग मैं जो भी मोमेंट कर रहा हूं यह कर रहा है लेफ्ट राइट अप डाउन जो भी मुझे चाहिए इवन यह यह एरो बनी हुई है इसको अगर मैं लेफ्ट राइट देके जाता हूं तो इस तरीके से मै कर सकता हूं टॉप लेफ्ट में जो बटन है अगर मैं प्रेस करता हूं सेंट्रलाइस हो जाएगा देन उसके बाद मैं वर्टिकल भी आप से ही कर सकता हूं इस तरीके से देखो तो यह पोट्रेट ओर्येंटेशन में आ गया वापिस मैं डिसेवल करूंगा तो होरिजॉन इवन अगर मैं कैमरा को आगे की तरफ लेके आना चाहता हूं वह मैं इस एप से कर सकता हूं वापिस क्लिक किया आगे की तरफ चला गया इंडरस्टिंग चीज है कि यहां पे जोश्टेक का उप्शन मिलता है देखो मैं इसको एनेबल कर रहा हूं अब मैं जैसे-जैसे फ तब कैमरा की मुवमेंट से बेसिकली कंट्रोल कर सकते हो इस तरीके से जैसे आप देख सकते हो तो एक काफी कूल फीचर है एवन अगर मुझे माल लेते हैं रिकॉर्डिंग करना है फोटो वीडियो करना वह भी आप यहां से कर सकते हो बैक अगर मैं जाता हूं यहां पे अपने पकड़ा आप से सारे चीज़े कंट्रोल कर सकते हो रोटेशन की स्पीड कितनी है माकसिमुम करनी है वह आप यहां से कंट्रोल कर सकते हो बापे सेंट्रलाइज हो जाएगा जैसे मैं बैक पर जाओंगा देन उसके बाद आपको ऑप्शन मिलते है ट्रिगर बटन को कस्टमाईज करने का आप क्या फीचर देना चाहते हो FPV देना है P, Pan Tilt Follow देना है Pan Follow, by default Lock पे रहता है वो आप उस पे भी रख सकते हो उसके बाद आप Knob को भी कस्टमाईज कर सकते हो Roll, Pan, Tilt किसी Speed कितनी रखनी है Damp, Smooth, इस सारे चीज़ आप यहां से कस्टमाईज कर सकते हो तो आपको अगर लग रहा है कि डिस्पले में चीज़े नहीं हो रही आप फोन में, बड़ी स्क्रीन में सब एड़स्ट कर सकते हो Even camera balance पे अगर मैं जाता हूँ अभी कौन सी motor, कितने pressure पे है वो सब आप live देख सकते हो Even अगर मैं motor power पे जाता हूँ वो भी आप सब यहां से control कर सकते हो Auto-tune कर सकते हो Camera setting जैसी आप camera को connect करोगे वो भी आप adjust कर सकते हो Almost everything is possible through this mobile app आप काफी चीज़ें अपनी gimbal में जो settings है, जो customization है वो आप control कर सकते हो तो यह था Fewtech का Fews Corp 2 एक ऐसा gimbal जो आप use कर सकते हो अपने mirrorless system के लिए 2 kg तक आप उसे 2 kg के आसपस अगर आपका setup जा रहा है आप इस पर लगा सकते हो यूज़े तीन चीज़ें जो काफी सही लगी सबसे पहला था AI tracking जो human को detect करके उसी को track करता है की distraction को ध्यान में नहीं रखता customizable knob है जिसको आप use कर सकते हो अलग-लग custom functions देने के लिए और इसका जो design है वो काफी सही है 2 handle design है अब 2 हाथ में weight को distribute कर सकते हो और भी काफी features हैं जो मैंने आपको पता हैं तो अभी तक जितनी आपने वीडियो देखी उसमें हमने scope 2 यूज किया था but just to let you know few tech का few scope C भी एक gimbal है अगर आप एकदम professional नहीं जाना चाहते almost similar features है differences में आपको पता देता हूँ तो scope 2 में आपको LCD screen मिलती है scope C में navigation buttons है physical buttons है but आप app को यूज करके वो ही सारे functions सारे features gimbal को पूरा control कर सकते हो तो scope 2 में आपने देखा आपने physical AI camera को यूज करके sensor को यूज करके tracking करी तो scope C में वो चीज आपको physical AI camera नहीं मिलेगा उसके इलावा बाकी सारी almost चीजें similar है, memory slider है आपके पास knob है जिसको आप use कर सकते हो अलग अलग functions के लिए then जो physical design है, even payload दोनों का similar है, तो दोनों के जो best buy links होंगे आपको description में मिल जाएंगे आपके क्या views उसे comment में बता सकते हो price इसका around 30,000, 32,000 के आसपास है जो exact best buy link होगा आपको description में मिल जाएगा तो I think इस price में जो features है वो even 40,000 की range में भी नहीं आते especially AI tracking, customizable wheel तो उसे साब से काफी सही है and obviously एक एक common question होगा कि इनका after sale service का क्या system है तो जो मैंने पूछा जो उनके distributor है Qtech के basically pan India around 20 plus service centers है और उसका भी अगर link होगा मैं description में दे दूँगा, आप check कर सकते हो so that's it, आपके क्या views हैं आप अपने comments में बता सकते हो I'll see you in the next video तब तक take care and keep clicking